Hello everyone, I'm Som Som Dahiya. Once again I welcome you on the Rural Fight YouTube channel. So आज एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेकर के। सो बेसिक्स इंग्लिश सीखने का ये डे थ्री है। इसके अंदर आज हम कुछ फ्रेजेस प्लस कुछ ऐसे सेंटेंसेस सीखेंगे जो हम डेली लाइफ में बहुत यूज़ करते हैं। तो यदि आप उनको basic से सीखना तो basic basic सेंटेंसेस मैं आज आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और मैं आशा करता हूँ कि आपकी पिछली दो वीडियो भी बहुत हेल्पफुल रही होंगी आपके लिए। और ये डे थ्री है, आगे भी ऐसे ही डे देखते हैं कितने दिन तक चलता है ये, और मैं इसको कंप्लीट करवाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। तो आप अपने सुझाव मुझे भेजते रहा करो। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। पहला सेंटेंस है as you wish. As you wish, जैसी आपकी मर्जी, ठीक है। दूसरा सेंटेंस है why not. Why not का मीन्स होता है क्यों नहीं। जब आप किसी के काम को या किसी की बात को सहमति देते हैं तो उसके पॉजिटिव में ना होकर के भी नेगेटिव में भी जवाब देते हैं, जैसे क्यों नहीं, हाँ कल दिल्ली चलें, क्यों नहीं। इसका मतलब क्या है कि आप उसके लिए एग्री हैं, उसको आप कॉन्सेंट दे रहे हैं, अपनी सहमति दे रहे हैं, तो उसमें भी आप कह सकते हो why not. Switch on the light please, simple हो गया है कि कृपया लाइट जला दो। लाइट जलाने के लिए आप switch on the light please कह सकते हो, switch on the fan please कह सकते हो। तो इस तरह से आप स्विच ऑन का यूज़ कर सकते हैं। वैसे ही आप बुझाने के लिए यूज़ कर सकते हो switch off the light please, ठीक है। Wait outside, wait outside means बाहर इंतज़ार करो। किसी को आप कह रहे हो, आप ऑफिस में बैठे हो तो उसको कह रहे हो कि हाँ आप बाहर इंतज़ार करो, I am just coming, so wait outside. You better listen up, you better listen up, कान खोल कर सुनो। कई बार हम किसी को थ्रेटन करते हुए कहते हैं या किसी को धमकी देते हुए कहते हैं कि तुम कान खोल कर सुन लो, तो कान खोल कर सुनने को हम कहेंगे you better listen up. चलिए अगली फ्रेज की तरफ बढ़ लेते हैं। अगली बहुत ही खास फ्रेज है हमारे लिए व्हाट्सअप। व्हाट्सअप एक तो होता है व्हाट्सएप, जो कि एक मैसेंजर है जिससे हम मैसेज या फिर जिससे हम चैट करते हैं, वो एक व्हाट्सएप है। ये होता है व्हाट्सअप। व्हाट्सअप का मीन्स होता है कि क्या चल रहा है। Whenever we go to somebody and then we ask कि क्या चल रहा है, आप कैसे हो, सो, उस केस में हम कहते हैं व्हाट्सअप, ठीक है। So nothing special, nothing special means कुछ खास नहीं। जब आप किसी को कहते हो कि नहीं बस सब कुछ ठीक ठाक नॉर्मली चल रहा है, तो उसमें कह सकते हो कुछ स्पेशल तो है नहीं, बाकी ठीक ठाक चल रहा है। सो नथिंग स्पेशल, एक ही लाइन में एक ही दो सेंटेंसेस से आप दो वर्ड से आप इनको डिफाइन कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट है एनीथिंग एल्स। एनीथिंग एल्स का मीन्स होता है कुछ और, ठीक है।
लाइक like, किसी को कुछ आप ऑफ़र कर रहे हो, मतलब जैसे हम डाइनिंग टेबल पे बैठे हैं कुछ खाने के लिए, ठीक है, तो आप कहते हो मम्मी एक परांठा और दे दो, ए, एक परांठा दे दो, थोड़ी सी दही दे दो। तो उसके बाद मम्मी हमसे कहती है कि एनीथिंग एल्स, कुछ और, ठीक है, या फिर आप भी उनकी प्लेस पे हो सकते हो। तो जब आप किसी से कहना चाहते हो इसके अलावा भी कुछ और चाहिए आपको, सो कह सकते हो एनीथिंग एल्स, कुछ और। और इसके जवाब में आप कह सकते हो नथिंग एल्स, नहीं कुछ नहीं, नहीं कुछ और नहीं, ठीक है। एनीबडी एल्स, एनीबडी एल्स का मीन्स भी ये होता है कि कोई और, ठीक है। जैसे हम गांव में किसी की लिस्ट बना रहे हैं कि हाँ भाई ये पचास बंदे हम इनको वहाँ इनवाइट करेंगे, और फिर उसके बाद पचास के साथ और एडवाइस लेते हुए कहते हैं कि और भी कोई है क्या, so anybody else, anybody else का मीन्स होता है कोई और, ठीक है। सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, असुविधा के लिए खेद है, असुविधा के लिए खेद है, ठीक है। जब आप किसी को डिस्टर्ब करते हो तो इसको इस सेंटेंस से कह सकते हो सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, ठीक है। तो ये तो हो गए हमारे कुछ फ्रेजेस। अब कुछ और सेंटेंसेस सीख लेते हैं जो डेली बेसिस में हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। सिंपली आप यदि किसी को कहना चाहते हो कि यहाँ आओ, तो यहाँ आओ को आप इंग्लिश में कह सकते हो कम here, ठीक है। मुझे बताओ, मुझे बताओ को हम कहेंगे टेल मी, ठीक है। ये एक ऐसे सेंटेंसेस हैं जिन्हें इम्पेरेटिव सेंटेंसेस कहते हैं। बेसिकली इम्पेरेटिव सेंटेंसेस वो होते हैं जिनसे कोई ऑर्डर कमांड दर्शाई जाती है, ठीक है। आप किसी को ऑर्डर देते हो, किसी को कोई कमांड देते हो, किसी से कोई रिक्वेस्ट करते हो, ठीक है, तो उनमें ना हमारा क्वेश्चन मार्क होता है, ठीक है, सिर्फ उसके अंदर किसी को हम कुछ काम करने के लिए कहते हैं, ठीक है। यहाँ आओ, वहाँ जाओ, ये देखो, वो देखो, मतलब किसी को हम एक ऑर्डर या कमांड देते हुए कहते हैं, ठीक है। तो इसमें सिर्फ वर्ब ही होती है, ना कोई टेंस होता है, इसमें सिर्फ वर्ब फर्स्ट होती है और उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। देखो यहाँ आओ, यहाँ आओ, आने को हम कम कहते हैं, तो सिर्फ वर्ब फर्स्ट लगाई, उसके बाद जो ऑब्जेक्ट हो, जो चीज़ बची हमारी उसको लगा दो, ठीक है। मुझे बताओ, बताना को हम टेल कहते हैं, तो टेल किसको, मुझे, टेल मी। वो बुक मुझे दो, तो सबसे पहले हमें वर्ब उठानी है, गिव मी, क्या दो, मुझे दो, क्या दो, that book, ठीक है, give me that book please. चलिए अगले सेंटेंस को देख लेते हैं। मेरी सहायता करो, मेरी सहायता करो को हम कहेंगे please help me, please help me. चाय का कप लो, चाय का कप लो को कहेंगे have a cup of tea, have a cup of tea. कपड़े सुखा दो, put the clothes to dry, कपड़े सुखा दो, put the clothes to dry. कई बच्चों के मैंने आंसर देखे हैं कि कई कहते हैं कि dry the clothes, dry the clothes नहीं होता ये, हम इन कपड़ों को सूखने के लिए डालते हैं, ठीक है। हम सुखाते नहीं, ऐसा नहीं है कि फूक मार मार के सुखा रहे हैं, हम हम सूखने के लिए डालते हैं और वो सनलाइट में सूखते हैं, तो put the clothes to dry.
आलू छील लो, peel off the potatoes, peel off the potatoes. ये यहाँ पे peel off O double F आना चाहिए, पील ऑफ the potatoes. इसमें एक मिस्टेक है, इसको आप करेक्ट कर लेना। बिस्तर लगा दो, बिस्तर लगाना को हम कहेंगे make the bed, make the bed. ढक्कन खोल दो, तो ढक्कन खोलना को कहेंगे ओपन the lid या open the cover, open the lid, open the cover. नल खोल दो, turn on the tap, turn on the tap. और इसी प्रकार से नल बंद कर दो, नल जिसे हम टुंटी कहते हैं, टोंटी टुंटी, अलग अलग एरिया के हिसाब से इसके नाम होते हैं। तो इसको बंद करने के लिए टर्न ऑफ the tap कहेंगे, turn off the fan, turn off the tap, ठीक है। आ, तो आप जैसे पंखा बंद करने के लिए बात करते हो तो स्विच ऑफ कहते हैं और यहाँ टर्न ऑफ कहते हैं। तो इन दोनों चीज़ों में आ, थोड़ा सा डिफरेंस है। वो इलेक्ट्रिक चीज़ें हैं उनको हम स्विच ऑफ करते हैं और ये अनइलेक्ट्रिक चीज़ है तो इसे हम टर्न ऑफ कहेंगे। जैसे कि क्योंकि टर्न का मतलब मोड़ना होता है, तो टुंटी का आपको पता ही होगा कि इधर से थोड़ी सी घुमानी होती है तो वो बंद हो जाती है, तो इसलिए टर्न ऑफ यूज़ करते हैं। खिड़की खोल दो, खिड़की खोलना को कहेंगे open the window please, open the window please. थोड़ा सा गेट खोल दो, open the gate slightly, open the gate slightly. इसके लिए एक वर्ड और है A J A R, A J A R का मतलब होता है अजार, अजार the gate, ठीक है। अजार का गेट का मतलब होता है जैसे हम गेट को थोड़ा सा खोल देते हैं ताकि उसमें से सनलाइट भी आती रहे और थोड़ी सी हवा भी पास होती रहे, तो उसे अजार यूज़ करते हैं, उसके लिए हम अजार यूज़ करते हैं। चलिए अगला वर्ड देख लेते हैं, चादर बिछा दो, spread the bed sheet, spread the bed sheet, ठीक है। बेड पर चादर बिछा दो, बेड पर चादर बिछाने के लिए हम यूज़ करेंगे spread the bed sheet, sorry spread the sheet on the bed, spread the sheet on the bed, ठीक है। तो ये थे आज के कुछ सेंटेंसेस और uh, कुछ फ्रेजेस जो आपके लिए मैंने तैयार की हैं। आपको ये मेरी कोशिश कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you, see you in the next video.